नाम जप, भजन, कीर्तन, रामायण पाठ अकेले में करने चाहिए या मंदिर में या समूह में बैठकर करना चाहिए, कौन सा अधिक फलदायी है? आपका मन जिस प्रकार लगे वही प्रकार अधिक फलदायी है। एकांत में बैठकर बढ़िया भजन चिंतन होता है, मन लगता है एकांत में कीजिए, यदि एकांत में नहीं लगता तो समूह के बीच कीजिए, जैसे भी, इसलिए कोई फिक्स नियम नहीं है। बस मेन तो है कि आपका मन अधिक कहाँ लगता है, कैसे लगता है, किस विधि से लगता है, बस उसी विधि को आप अपनाइए। अगला प्रश्न है कि मेरी बेटी 16 साल की है, वह एकादशी व्रत करना चाहती है, क्या वह कर सकती है? बिल्कुल, कोई भी व्रत करे, बच्चा, युवा, युवती, वृद्धावस्था में कोई भी करे, जिससे बने तो करना ही चाहिए एकादशी व्रत। अगला है कि दीक्षा में सीताराम जी का मंत्र मिला है, पर जाप करते समय राधा कृष्ण जी में मन लगता है, क्या करें? ये समस्या बहुत व्यक्तियों की, और मैं पहले कई बार इस पर चर्चा कर भी चुका हूँ, अब अधिक समय तो नहीं लगाऊंगा इस प्रश्न पर। इतना कहूँगा कि दीक्षा से पहले आप थोड़ा सा विचार किया करो। यदि आपको सीताराम आपके इष्ट हैं तो रामानंद संप्रदाय से दीक्षा लीजिए, यदि आपके इष्ट देव भगवान नारायण हैं तो श्री संप्रदाय से दीक्षा लीजिए, यदि आपके इष्ट राधा कृष्ण है तो निम्बार्क गौड़िया और पुष्टि मार्ग से आप दीक्षा ले सकते हैं। अब हो गया तो कोई बात नहीं, लेकिन आप इस बात पर अब विश्वास करें, जो राधा कृष्ण है वही सीताराम है। आप सीताराम सीताराम जप करके राधा कृष्ण की प्राप्ति भी कर सकते हैं, लक्ष्मी नारायण की प्राप्ति भी कर सकते हैं, क्योंकि तत्वता एक ही है। बस एक सूत्र आप याद कर लें, परमात्मा के अनंत अनंत नामों में उनमें से किसी भी नाम का हम जाप करें तो परमात्मा के अनंत अनंत स्वरूपों में किसी भी स्वरूप की हम प्राप्ति कर सकते हैं। एक बार फिर सुनेंगे, प्रभु के अनंत अनंत नामों में से किसी भी नाम का जाप करने से भगवान के अनंत अनंत रूपों में से किसी भी रूप के हम दर्शन कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि कोई भी अंत किसी रूप में नहीं है, एक ही परमात्मा के विविध स्वरूप हैं। अब आपको दीक्षा में राम मंत्र मिला, आप राम मंत्र जप कीजिए और राम नाम जाप कीजिए या युगल नाम सीताराम जाप कीजिए, आपको राधा कृष्ण के ही प्राप्ति होगी, कोई भेद नहीं। हमारे पूज्य पंडित जी राम जी का नाम जपते थे, राम राम, और उनको बाल कृष्ण के दर्शन हो गए। और मीरा भी राम राम जपती है और उनको भगवान श्री कृष्ण के दर्शन हो गए। तो ऐसा कुछ नहीं है, कोई भेद नहीं है। लेकिन हाँ, इतना है कि यदि भाव के अनुसार दीक्षा हो, इष्ट के अनुसार दीक्षा हो, तो थोड़ा सा भावना बनने में थोड़ा अच्छा लगता है, भावना जल्दी बन जाती है। अब आपकी शंका है, ऐसी शंका बहुत लोगों की है, लेकिन मैं कहूँगा कोई बात नहीं, अब आपको शंका करने की आवश्यकता नहीं। आप सीताराम सीताराम जपिए, सीताराम जप करने से राधा कृष्ण की ही प्राप्ति होगी। और आप राधा कृष्ण का चिंतन कर रहे हैं तो बिल्कुल कीजिए राधा कृष्ण का चिंतन। राधा कृष्ण का नाम सीताराम, ये सीताराम भी है, राधा कृष्ण सब कुछ है, इसलिए कोई नहीं।